जो कि प्रत्याशी हैं उन्हीं की धर्मपत्नी हैं चार बार से। तो इस बार क्या नए मुद्दे हैं जो आप जनता के सामने लेकर के जा रहे हैं?
कविता सिंह है और मैं लोकसभा प्रत्याशी भी रही हूँ।
जी।
राजनगर विधानसभा की अलग है, बाकी लोगों को झूठे केस लगाने वाला मुद्दा।
पहले तो आप लोगों की ही सरकार बनी थी, फिर बाद में जोड़ तोड़ करके उन्होंने अपनी सरकार बना दी और कहीं फिर ऐसा देखने को मिला तो फिर जैसा कि हम लोग एमपी के विधानसभा चुनाव का कवरेज कर रहे हैं, फिलहाल राजनगर विधानसभा क्षेत्र में आप देख पा रहे हैं कि कांग्रेस की महिला जो कि प्रत्याशी हैं उन्हीं की धर्मपत्नी है।
जी।
और फिलहाल देखिए डोर टू डोर जा करके कैंपेन इन लोग का चल रहा है और फिलहाल एक यहाँ पर सज्जन के घर पर पहुंची हैं और यहाँ पर उनसे मत मतदान करने का अनुरोध कर रहे हैं। फिलहाल उनसे हम लोग कुछ जानना चाहेंगे। आ, मैम जो है जैसे फिलहाल आप के पति जी तीन बार से लगातार विधायक हैं, तो चार बार से, तो इस बार क्या नए मुद्दे हैं जो आप जनता के सामने लेकर के जा रही हैं?
जी, चार बार से। जी आ, पहले तो देखिए जो भाजपा, जी मेरा नाम कविता सिंह है और मैं लोकसभा प्रत्याशी भी रही हूँ खजुराहो खजुराहो से ही।
थोड़ा सा पहले परिचय आपका हो जाए। जी। अच्छा। जी जी।
और आप प्रत्याशी के पत्नी के रूप में भी मुझे कह सकते हैं, जो नाती राजा हैं उनकी मैं वाइफ भी हूँ और यहाँ पर आ रही हूँ, सबसे अपनी अपील लेकर आ रही हूँ।
जी जी। हम्म। जी। जी, डोर टू डोर जा रहे हैं।
बिल्कुल।
जैसे पहले चार बार रह चुके हैं विधायक, तो क्या कमी रह गई जो नया कुछ प्लान है आप लोगों के गाइडलाइन में होगा, जहां भी जो भी आपका मेनू होगा उसमें क्या नया आपने ऐड किया है इस बार?
देखिए यहाँ की समस्याएं जो हैं कोई अलग नहीं है, यहाँ की थोड़ी सी परिस्थितियाँ राजनगर विधानसभा की अलग हैं।
हम्म।
बाकी तो पूरे प्रदेश में सबसे पहला जो मुद्दा है वो है भाजपा के खिलाफ जो महंगाई का मुद्दा है। सबसे पहला मुद्दा राजनगर विधानसभा में भी वही है कि महंगाई चरम पर पहुंचती जा रही है और यहाँ पर भी किसान ही है, आसपास के लोग हैं वो किसान हैं और जैसे महिलाएं हैं तो उनके लिए, महिलाओं के लिए एक तरफ जहाँ घर चलाना मुश्किल हो रहा है, वहीं किसानों के लिए अपनी खेती करना मुश्किल हो रहा है। और यदि उनको ना ही कोई ऐसी सहायता दी जाती है सरकार की तरफ से, ना ही कोई ऐसी योजना होती है जिससे कि वो यदि उनकी वर्षा से नुकसान हो गया है तो उसकी भरण पूर्ति हो सके। और यदि होता भी है यहाँ पर मुआवजा का, यदि कभी होता भी है तो मुआवजा ऐसा मिलता है कि आ, एक को मिल गया और चार को नहीं मिला, और एक वो जिसने वहाँ पर पैसे या घूसखोरी दे दी उसको पैसा पर्याप्त मिल जाता है, बाकी चार लोग रह जाते हैं, जो गरीब होते हैं वो रह जाते हैं।
जी।
और यहाँ पर जैसा कि मैंने कहा कि यहाँ पर राजनगर विधानसभा में एक अलग मुद्दा है, वो मुद्दा है यहाँ पर लोगों को झूठे केस लगाने वाला मुद्दा।
अच्छा।
वो यहाँ पर चरम सीमा पर है। जो जो यहाँ पर भाजपा प्रत्याशी रहे हैं उनका एक बहुत अच्छा फंडा चल रहा है यहाँ पर कि यदि आपने किसी किसी ने यदि उनका विरोध किया या किसी भी आम कार्यकर्ता ने भी या किसी आम व्यक्ति ने उनकी बात नहीं मानी है तो तुरंत उसको थाने से फोन आ जाएगा।
पिछली बार जैसा कि जोड़ तोड़ करके पहले तो आप लोगों की ही सरकार बनी थी, फिर बाद में जोड़ तोड़ करके उन्होंने अपनी सरकार बना दी और कहीं फिर ऐसा देखने को मिला तो फिर क्या
जी।
बिल्कुल नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। और जो जो जोड़ तोड़ की सरकार बनी थी वो आ, मैं तो बिल्कुल निंदा करूंगी कि आप यदि आपको जनता ने किसी शीर्ष पर पहुंचाया है तो आपको कोई भी अधिकार नहीं बनता कि आप जनता की भावनाओं को ठोकर मारकर आप किसी और पार्टी में जाएं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा।
क्या कुछ नया देखने को मिलेगा जो अगर इस बार फिर से जीत करके आते हैं तो क्या कुछ नया करने वाले हैं आपके पतिदेव जी?
आ, जी बिल्कुल, इस बार जिस जिसकी संभावना बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिल रही होगी कि इस बार भी ये पांचवी बार विधायक बनेंगे। और जहाँ तक बात है कि यहाँ की योजनाओं की, तो सबसे पहले तो मैं यही कहूँगी कि कमलनाथ जी ने इतनी अच्छी योजनाएं दी हैं प्रदेश के लिए, और हमारी गवर्नमेंट
जी।
और हमारी कांग्रेस की गवर्नमेंट भी बनने वाली है, तो कमलनाथ जी की चाहे वो महिलाएं हैं,
अच्छा चलिए दिख हाँ दिखा दीजिए उधर।
देखिए जनता खुद ही।
देखिए यहाँ के यहाँ के कार्यकर्ता इनके हैं।
घोटालेबाज घोटालेबाज मामा की विदाई तय है।
तो देखिए यहाँ के इनके क...
घोटालेबाज मामा की विदाई तय है। घोटालेबाज मामा की विदाई तय है। बेरोजगारी मुद्दा है, महंगाई मुद्दा है, रोजगार हमारे लिए मिल नहीं रहा है। इतने घोटाले हो रहे हैं, पटवारी के इलेक्शन देते हैं, पंचवर्षीय इन्होंने योजना निकाल लगी, रोजगार तब निकालते हैं ये। अभी जैसे इन्होंने छत्तीसगढ़ में मोदी जी ने एक घोषणा की है तो वो एमएसपी लागू करेंगे कहाँ? छत्तीसगढ़ में। अदर दस स्टेट में उनकी गवर्नमेंट है, वहाँ क्यों नहीं करते लागू? तो ये जुमलेबाजों को हम समझ चुके हैं और हम कतई इन्हें बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम कतई किसी आतताई को बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम किसी क्षेत्रीय के ही साथ रहेंगे, हम किसी बाहरी आतताई को यहाँ आतंक नहीं करने देंगे। जय कांग्रेस, तय कांग्रेस।
कांग्रेस!
कमलनाथ जी ने जो अपना वादा जो भाषण दिए हैं और जो सरकार ले आने पे उनने जो कन्याओं के लिए करा है, शादी विवाह के लिए जो उनने योजना डाली है और सिलेंडर की बात करी हुई है पाँच सौ रुपये की और महिलाओं को पंद्रह पंद्रह सौ रुपये हर माह देने के लिए वादा करे हैं, तो उसके लिए कांग्रेस बे बेझटक सभी लोग सपोर्ट में आ गए हैं। धन्यवाद।
चलिए देखें यहाँ की जो विधायक हैं उनके जो है कि यहाँ पर जो पत्नी थी हमारे साथ जुड़े थे, उन्होंने जो कि जो मुद्दे हैं, जो कि आगामी इनके जो मुद्दे हैं उन्होंने आपके समक्ष रखने का प्रयास करिए। आप तय आपको करना है कि किसको वोट करना है। फिलहाल ऐसे ही हम और भी खबर दिखाते रहेंगे। फिलहाल खबर देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ।